नमस्कार फ्रेंड्स, मैं Suman Kaushik मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आपको न्यू बॉर्न बेबी के लिए मोजे बनाना बता रही हूँ। ये जस्ट न्यू बॉर्न बेबी के लिए हैं। तो उसके लिए हमने यहाँ पे एक रुमाल लिया है। ये बहुत ही सॉफ्ट फैब्रिक से बना हुआ है, तो ये बच्चे की स्किन के अकॉर्डिंग है। इसकी लेंथ हम रखेंगे फाइव इंच। इसका प्रॉपर नाप जो है वो है फोर पॉइंट फाइव, तो हम इसमें हाफ इंच सिलाई मार्जिन रखेंगे और इसको यहाँ से कट कर लेंगे। ये दोनों पैरों का एक साथ मोजे की cutting हो रही है। तो इसकी विड्थ है वो भी फाइव इंच है। इसका मेज़रमेंट कैसे लेना है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो यहाँ पे हम थ्री इंच पे मार्किंग करेंगे। पहले हम इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे, सभी किनारियों को एक बराबर करेंगे। उसके बाद यहाँ पे ये फ्रंट से हम लेंगे तीन इंच, फिर अंदर जाएंगे वन इंच। दोनों पॉइंट्स को मिला करके हम यहाँ से कट करेंगे। इसको कट हम इसको थोड़ा सा राउंड में करेंगे, इस प्रकार से राउंड देते हुए कट कर लेंगे। और अब इसको सीधा करते हैं और जो इसमें से बचा हुआ है उसको भी हम डबल करेंगे। इसकी विड्थ फोर इंच है तो हम इसको दो हिस्सों में डिवाइड करेंगे कट करके। अब यहाँ पे हम इसको नाप करके देखेंगे, स्ट्रिप को इसके बराबर लेके जाएंगे राउंड में, तो जितना एक्स्ट्रा है उसको कट कर देंगे। इसको कट करने के बाद हमें चाहिए एक पतला इलास्टिक। इलास्टिक को यहाँ पे अटैच करेंगे। इसको हल्का सा खींच करके हम यहाँ पे अटैच करेंगे। अब मोजे के साथ में हम इसको अटैच करेंगे। राइट साइड दोनों की अंदर रहेगी और इसको जो उल्टा साइड है उसको ऊपर रखेंगे और यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। फ्रेंड्स, आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। ये यहाँ पे अटैच हो जाने के बाद हम इसको उल्टा करके पीछे की सिलाई लगाएंगे और साथ में हम नीचे की सिलाई भी लगा देंगे इसमें। ये सिलाई हो जाने के बाद हम इसको ऐसे करेंगे जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं, मैं आपको बता रही हूँ। जो सिलाई है वो बिल्कुल जस्ट नीचे में आना चाहिए, सेंटर में, और यहाँ भी हम सिलाई लगा देंगे। सेम तरीके से हम दूसरे मोजे को भी बनाएंगे।
तो फ्रेंड्स, ये बेबी का मोजा बन करके रेडी है। दूसरे को भी ऐसे ही तैयार कर लेंगे सिल करके। ये फ्लेक्सिबल भी है, स्ट्रेचेबल भी है और नाप आपको ऐसे लेना जैसे मैंने यहाँ पे दिखा रही हूँ, राउंड और लेंथ, राउंड लेंथ दोनों एक बराबर होते हैं। यहाँ पे मैंने बड़े बच्चे के पैर पे आपको बताया है।